और क्या देखा, ड्यू डेट दूसरा भी है एक, वो कौन सा है हमारा 30 सितंबर। और हमने ये भी देखा कि प्रीवियस ईयर जो होता है ना वो 12 महीने का भी हो सकता है और 12 महीने से, लेकिन असेसमेंट ईयर तो हमेशा 12 महीने का। चाहे बिजनेस आप एक दिन पहले स्टार्ट करो तब भी आपको असेसमेंट ईयर अगले पूरे साल को बोलेंगे। कुछ बच्चे पूछते हैं सर आपने तो बोला इस डेट तक टैक्स भर दो, तो इसे असेसमेंट ईयर क्यों बोल रहे हो, असेसमेंट क्वार्टर ईयर क्यों नहीं बोल रहे, तो 3 ही महीने हो रहे हैं। लेकिन ईयर हम पूरा कंसिडर करेंगे, ठीक है ना, हम पूरा ईयर बताते हैं एक पर्टिकुलर, ठीक है। एक बात और देखते हैं, चलिए आगे, सिंपल से बात का मेरे जवाब दीजिएगा। आपने अभी बताया सर, आपने बताया जैसे कि 1/4 अगर 2021 हो और 31/3/2022 हो, तो बहुत सिंपल सी बात बताया आपने, इस साल आप इनकम को कमाइए, लेकिन इस साल टैक्स को भरेंगे या नहीं भरेंगे? नहीं भरेंगे। आपको थोड़ा वक्त मिलेगा और वक्त मिलेगा यहां पे आराम से बैठ के कैलकुलेशन करिए और आप इसको भर दीजिए। लेकिन विजय माल्या जैसे लोग क्या करते हैं पता है, इस साल कमाते हैं और इसी डेट पे वो भाग जाते हैं इंग्लैंड। अब सरकार भी बोलती है वो आएगा तो टैक्स देगा, सुप्रीम कोर्ट बोलती है कि भाई आ जाओ टैक्स का पैसा दे दो, वो बोलता है मैं नहीं आ रहा, तो सरकार को टैक्स मिल पाएगा ऐसे सिचुएशन में? तो इसके एक्सेप्शन केस भी है, कई बार जिस साल पैसे कमाओगे उसी साल भरना पड़ेगा। आपके लिए ये वाला जो समय है ना, ये नहीं है आपके लिए ये वाला समय। ऐसे कुछ केसेस हैं सर, ऐसे कौन-कौन से केसेस हैं? अगर आप इंडिया से, इंडिया को छोड़ रहे हो परमानेंटली, तो आपको इंडिया से बाहर तभी फ्लाइट में बैठने दिया जाएगा। इंडिया से मतलब जब फ्लाइट में जाओगे पहले दिखाओगे पासपोर्ट, फिर दिखाओगे इनकम टैक्स रिटर्न कि आपने अगर इस डेट पे जा रहे हो छोड़ के, तो भैया आप पहले इतने दिनों का अपना कैलकुलेशन करिए, दिन रात मेहनत करके, और रिटर्न दिखाइए तब जाइएगा। क्योंकि आप एक बार परमानेंटली इंडिया से छोड़ के चले गए, फिर हम आपको फोन करते रहेंगे और आप फोन नहीं उठाएंगे, आप आएंगे नहीं, तो वो काम नहीं चलेगा। समझ में आई बात आपको? देखो हर चीज के पीछे लॉजिक है और ये होना भी चाहिए। अब एक क्वेश्चन रेज होता है, सर सरकार को कैसे पता चलेगा परमानेंटली जा रहा है वो? जब पासपोर्ट होता है उस पर स्टैंपिंग होती है, जो वीजा होता है उस पर क्लियरली हर तरीके का होता है, विजिटिंग के लिए अलग होता है आपका, जॉब के लिए अलग होता है, परमानेंट लिविंग का अलग होता है।
तो एक तो अगर आप इंडिया से परमानेंट छोड़ के जा रहे हो तब आपके लिए असेसमेंट ईयर प्रीवियस ईयर दोनों क्या रहने वाला है, सेम। दूसरा, आप बिजनेस को डिसकंटिन्यू कर रहे हो, मैं सारी चीजों का नोट्स दूँगा, सारी चीजों का मैं प्रॉपर नोट्स दे दूँगा, नोटिंग करने की टेंशन मत लेना, जो मोटी मोटी बातें वो नोट कर लेना। वो एक सेकेंड, ट्वेल्व ट्वेल्व ट्वेल्व, चलिए कोई नहीं, रिकॉर्डिंग आपको मिल जाएगा। तो आपको मैं क्या बता रहा था, क्या पॉइंट चल रहा है यहाँ पे कि सर कई बार ऐसा होता है कि प्रीवियस ईयर जो है हमारा और वही क्या बन जाता है हमारा, एक चीज बताना भूल गया मैंने, पी वाई लिखा, देखा प्रीवियस ईयर को पूरा फुल फॉर्म में लिखने की कोई आवश्यकता नहीं है, पी वाई भी आप लिख सकते हैं एग्जाम में, स्टैंडर्ड है। और असेसमेंट ईयर को आप क्या लिख सकते हैं, ए वाई। अगर मैंने बोला असेसमेंट ईयर आप 21-22 का टैक्स निकालिए, तो क्या आप 21-22 की कैलकुलेशन करने बैठोगे या फिर 20-21 की कैलकुलेशन करने बैठोगे? मैंने बोला असेसमेंट ईयर आप 20 या 21 और 22 का टैक्स निकालिए, तो असेसमेंट ईयर का मतलब अगला साल जिस साल कैलकुलेशन, इस साल का टैक्स निकालने का मतलब आप कैलकुलेशन तो यहाँ का करोगे, तो इसका मतलब आप सारा हिसाब किताब कब का लोगे, इस बात का ध्यान रखना। एग्जामिनर अगर बोलता है प्रीवियस ईयर 20-21 का निकालो, तो हिसाब किताब कौन सा निकालोगे, 20-21 का ही निकालोगे ना। अगर असेसमेंट ईयर बोला जाए तो एक साल पीछे का सारा हिसाब किताब निकालना है, और अगर प्रीवियस ईयर बोला जाए तो उसी टाइम का निकालना है, ठीक है। चलिए अब हम बात करते हैं सर, एक तो ये पॉइंट हो गया हमारा, इंडिया से परमानेंटली लीव कर दे, दूसरा बिजनेस डिसकंटिन्यू हो जाए, तीसरा डिसोल्यूशन कर दे, आपका फर्म आपने बंद कर दिया, डिसोल्यूशन कर दिया। कुछ ऐसे बिजनेस भी होते हैं जो शॉर्ट ड्यूरेशन के लिए होते हैं। सर शॉर्ट ड्यूरेशन के लिए कौन सा बिजनेस होते हैं, जैसे कि कोई क्या करता है मेले वगैरह में लगाता है, उसके बाद फिर नहीं लगाता, सीजनल बिजनेस बोल सकते हो। उनको भी बोला गया कि भैया आपको अभी टैक्स देना है, आपके लिए कोई असेसमेंट ईयर का प्रोविजन नहीं है। कुछ ऐसे भी होते हैं जो इंडियन शिप पे हो, चाहे आपका जो, आ, इंडियन शिप कह रहा हूं, जो कि बाहर के शिप होते हैं, तो शिप पे पता है कैसे काम चलता है, अगर यहाँ से यूएसए माल भेजना तो 3 से 4 महीने लग जाएँगे।
अगर बाय एयर जाता है तो, तो फटाफट चला जाएगा एक से दो दिन में, लेकिन बाय शिप जाता है तो आप देखोगे समुद्र के रास्ते से जाता है, दो दो तीन तीन महीने क्या करते हैं वो शिप पे रहते हैं। तो अगर कोई बाहर के शिप पे काम कर रहा हो तो ऐसे लोगों को भी अपना असेसमेंट ईयर नहीं, उसको उसी टाइम टैक्स देके जाना होगा। मैं हर किसी का प्रॉपर डेफिनेशन दूंगा और प्रॉपर तरीके से मैं बताऊंगा कि काम कैसे करना है इसको। समझ में आ रही है बात आपको? तो अभी आपको बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना किसका क्या डेफिनेशन रहेगा, वो सारे मैं आपको अभी पीडीएफ दे दूंगा। फिलहाल बुक की बात करें तो बुक कौन सा रहेगा सर? ग्रीस आहूजा। दो बुक du के अंदर चलता है हमारा, एक ग्रीस आहूजा, दूसरा चलता है हमारा वीके सिंघानिया, जो इनकम टैक्स का पूरे दिल्ली यूनिवर्सिटी की बात करूं या पूरे इंडिया की बात करूं, ये दो बुक बहुत ही फेमस रहता है जो कि चलता है। मैं अभी फिलहाल जो नोट्स होंगे ना वो मैं अपने पीडीएफ तो दूंगा ही दूंगा, बाकी क्वेश्चन प्रैक्टिस के लिए भी मैं पीडीएफ दूंगा और साथ में कुछ रेफरेंस के लिए मैं इस बुक को प्रेफर करूंगा। अभी मार्केट में बुक नहीं आई हो, मे बी पॉसिबल है कि नहीं आई हो, थोड़ा टाइम लगता है क्योंकि बुक क्या होता है हर साल चेंज होता है, तो चेंज होके प्रिंट होने में अभी जाओगे दुकान पे शायद आपको बोले पिछले साल का चल जाएगा, बिल्कुल नहीं लेना क्योंकि काम का ही नहीं है। इनकम टैक्स बदल गया होगा, कुछ ना कुछ चेंजेस आया होगा, हमें तो नए वाला पढ़ना है। तो जब तक हम नोट से पढ़ेंगे, मैं जो बच्चे लाइव में उसके लिए मैं नोट्स कंटेंट में डालता रहूंगा, और फिर जो बच्चे यहाँ पे मैं या तो प्रिंट आउट दे दूं आपको या फिर मैं पीडीएफ प्रोवाइड कर दूं। ज्यादा नहीं, आठ से दस दिन में मार्केट में या तो आ भी गई हो क्या पता, बुक लिया होगे उसके अकॉर्डिंग चलेंगे, ठीक है ना। अब बात करते हैं इन थ्योरी की। ये सारे के सारे थ्योरी का काम ना मैं आपको पीडीएफ भेज दूंगा जिसमें से आपको नोट करना है। आज का क्लास को अगर हम कंक्लूड करें, ज्यादा मैंने बोला दो घंटे की क्लास रखूंगा मैं, आज की क्लास को कंक्लूड करूं तो पहली क्लास है, ज्यादा लंबा खींचने की जरूरत नहीं है। आज की क्लास में हमने क्या सीखा सर? असेसमेंट ईयर सीखा, याद नहीं किया, सेक्शन नहीं देखा, वैसे तो सेक्शन टू के अंदर आता है लेकिन अभी हम बाद में बात करेंगे। हमने थोड़ा थोड़ा बेसिक बेसिक नॉलेज लिया, एक असेसमेंट ईयर क्या होता है मोटा मोटा पता चला, ड्यू डेट क्या होता है, प्रीवियस ईयर क्या होता है, अमेंडमेंट क्या होता है, एक्ट क्या होता है, इनकम टैक्स उन्नीस सौ इकसठ में बन गया तो लगा क्यों उन्नीस सौ बासठ के अंदर, इसके बाद कुछ और भी छोटी छोटी फाइनेंस बिल क्या होता है, ये सारी चीजें हमने देखा। फाइनेंस बिल कब बन जाता है हमारा इनकम टैक्स के अंदर, जब राष्ट्रपति उसके ऊपर साइन कर देता है, ठीक है। तो अगर आपको लगता है कि सर इसमें से कुछ बेसिक बेसिक चीजों को नोट कर लेना चाहिए, एक तो ये चैप्टर वाला समरी तो मुझे मेरे हिसाब से ये पांच चैप्टर हम पढ़ेंगे जो कि नोट कर लेना चाहिए, तो फटाफट आप नोट कर लीजिए, अदरवाइज मैं आपको इसका पीडीएफ सेंड कर दूंगा पूरे का, या जिसको इमेज लेना है इमेज ले लीजिए।
हाँ बिल्कुल पीडीएफ सेंड कर दूंगा, या तो मैं पीडीएफ सेंड कर दूंगा, ठीक है, जितने भी हैं ये सारे पीडीएफ फॉर्मेट में मिल जाएगा। क्लासेस का टाइमिंग टीटीएस फिक्स है शाम को सात बजे, ठीक है, सात से सात पांच हो सकता है, लेकिन टीटीएस ही रहेगा फिक्स टाइम। किसी को कोई दिक्कत, कोई परेशानी? क्लियर है? अगली क्लास से हम चैप्टर नंबर वन स्टार्ट करेंगे और होपफुली चैप्टर नंबर वन को हम खत्म कर लें। छोटा चैप्टर है, कुछ बेसिक टर्म्स है, कुछ टैक्स स्लैब रेट है और ये सारी चीजें देखेंगे, ठीक है ना। जो बच्चे लाइव क्लास में, आप बता दीजिए वॉइस आ रही है आपको? हाँ अभी वो बताते हैं, रुकिए। वॉइस आ रही है आपको? चेक करिए। यस क्लियर है। मैं पीडीएफ अभी अपलोड कर दूंगा, तो अभी ज्यादा चीजें नहीं है, हम नेक्स्ट क्लास से चैप्टर को स्टार्ट कर पाएंगे अच्छे तरीके से, ठीक है। चलिए गुड नाइट, नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं हम, नेक्स्ट क्लास में अच्छे से चैप्टर को स्टार्ट करेंगे।